Lord Krishna Naman, dear student, now we discuss about critically endangered species. जो बहुत ज़्यादा क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, हम उनके बारे में बात करेंगे। They are under the highest risk, इनमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रिस्क है of extinctions as their number has decrease drastically. ये बहुत जल्दी से डिक्रीज हो रहे हैं, इनका जो, इन जीवों का जो नंबर है वो बहुत जल्दी से घट रहा है। Example are Andean catfish, Aves salamanders, angular pavilion snails amongst more man, मतलब मैनी मोर। तो ये जो जीव हैं इनके अलावा भी बहुत सारे जीव हैं, ठीक है। Endangered species, these species are represent by fewer individual because unfavourable factor. तो कुछ स्पीसीज ऐसी हैं जिनका जो फैक्टर्स है, एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं जो फेवरेबल नहीं हैं। These animal uh, can become extinct soon if the unfavorable factor are not checked. Dear student, अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो examples are Indian rhinoceros, crocodiles, blue whales and the great Indian bustard. तो ये एग्जाम्पल हैं, ठीक है। वेलनरेबल स्पीसीज की अगर हम बात करें तो these species are mostly likely to become endangered if their security is not taken care of. तो ये स्पीसीज ऐसे हैं uh, जो इंडेंजर्ड हैं और इनकी जो सिक्योरिटी अगर नहीं करेंगे तो हम uh, सीधी सी बात है ये इंडेंजर्ड हो जाएँगे और ये विलुप्त हो जाएँगे। एग्जाम्पल है chinkara deer, black buck and blue pheasant among amongst other. तो uh, कुछ तो ये हैं और कुछ इनके अलावा भी हैं। अब नियर थ्रेटनेड स्पीसीज की अगर हम बात करें तो these species are found in small numbers and are scattered all over the world. तो ये स्पीसीज कुछ ऐसे हैं जो छोटे नंबर में हैं और पूरे वर्ल्ड में फैले हुए हैं। They can easily enter the vulnerable and endangered category. और uh, अगर ये कम होते रहे तो ये बहुत जल्दी इंडेंजर्ड कैटेगरी में आ जाएँगे। Uh, जैसे कि for example are golden cat, golden cat, monk seal, American bison, Asiatic wild ass, tiger shark, leopard, jaguar, okapi, amongst many more. तो इनके एग्जाम्पल के अलावा भी बहुत सारे हैं जो अगर हमने उन्हें सही से सिक्योरिटी नहीं दी, सही से ट्रीट नहीं किया तो वो जल्दी से विलुप्त हो जाएँगे।
Now we discuss about cause of threat to biodiversity. Biodiversity को, अ, कौन-कौन से कॉज थ्रेट कर सकते हैं, ठीक है। तो some of the reason for decrease in the number of some living species are habitat destruction, depletion of food, killing animals for food and other products, climate change, presence of an exotic species, pollution. तो इसके जो मेन रीजन हैं वो बहुत ही ज़्यादा, मतलब, अ, एक तरह से हम बोल सकते हैं खतरनाक हैं। क्यों? हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो रहा है, आवास नहीं रह रहा है। आप ही बताइए, क्या आपको पहले जैसे पेड़ पौधे दिखाई दे रहे हैं? क्या, अ, आप, आपको नहीं पता है कि कितना डिफॉरेस्टेशन हो रहा है ज़्यादा जंगलों की कटाई होने से? अब भाई जो जंगल में जीव रहते हैं वो आपके शहर में तो रहने आएँगे नहीं। आप बताओ, जो जंगल में जंगली जीव रहते हैं अगर आपके शहर में आ जाएं तो आप क्या करेंगे? उनको मार देंगे, है ना। तो इस तरह से आप हैबिटेट डिस्ट्रक्शन कर रहे हैं। डिप्लीशन ऑफ फूड, आप फूड को डिप्लीट कर रहे हैं। क्यों? ये जीव उस पार्टिकुलर जंगल में रहते हुए किसी भी खेत में जाते थे, अब आप उन खेतों में बड़ी मात्रा में किसका यूज कर रहे हो? फंगीसाइड का यूज कर रहे हो, है ना, हर्बिसाइड का यूज कर रहे हो, है ना, इंसेक्टिसाइड का यूज कर रहे हो। अब जब आप इंसेक्टिसाइड जैसे अपने फील्ड्स में, अपने खेतों में छिड़काव करोगे तो ये जो जंगली जीव हैं, ये जो वाइल्ड एनिमल हैं, जब वहाँ वाटर को ड्रिंक करेंगे, पानी को पिएंगे, वहाँ पर किसी जीव को खाएंगे, तो धीरे-धीरे इनकी संख्या घटती जाएगी। और जब घटती जाएगी तो इसका आने वाला समय कोरोना से भी ज़्यादा भयंकर होगा। ध्यान रखना, अगर हम अपनी, अ, इकोलॉजी को नहीं बचा पाए तो आने वाले समय में बहुत बुरे परिणाम आएंगे। इसलिए हमें अपनी इस बायोडाइवर्सिटी को बचाना है, ठीक है। आ, दूसरा है किलिंग एनिमल, हम एनिमल्स को मारते जा रहे हैं। आ, मैंने, आ, पास में ही कुछ गांव में ऐसा देखा है कि वो, आ, खाने के लिए किसी भी जंगली जीव को मार देते हैं। आ, अरे आप कुछ पार्टिकुलर जीव को खाइए जो गवर्नमेंट जिसको, आ, अप्रूवल देती है। आप, आ, बहुत सारे ऐसे जीव को काट के खा जा रहे हैं, आ, जो हमारे पास ऑलरेडी endangered species मतलब हैं, हमारे पास ऑलरेडी बहुत कम है, है ना। आप, आ, मतलब बहुत गलत कर रहे हैं, है ना। तो हम ये बात करें सोसाइटीज़ की, ठीक है। आ, क्लाइमेट चेंज, भाई जब पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो धीरे धीरे क्लाइमेट चेंज होगा। अब क्यों नहीं होगा ये बताओ। सनलाइट से आने वाले 17% के समथिंग प्लांट डायरेक्टली हीट को एब्जॉर्ब करता है।
अब जब प्लांट ही नहीं होगा तो हीट को एब्जॉर्ब करने वाला नहीं बचेगा, सारी की सारी हीट जस्ट बैक होगी, वापस होगी। वहाँ पर धीरे धीरे ग्रीन हाउस इफेक्टेड पड़ेंगे और ग्रीन हाउस इफेक्टेड जब पड़ेगा तो आपका क्लाइमेट पूरी तरह से चेंज होने लगेगा और जब क्लाइमेट चेंज होगा और ग्लोबल वार्मिंग देखने को मिलेगी। ग्लोबल वार्मिंग में क्या है, आपका जो बॉम्ब मतलब ग्लोब है वो बॉम्ब होने लगता है, ग्लेशियर पिघलने लगते हैं, बाढ़ें आने लगती हैं। आप बताइए, क्या आपको नहीं पता एक महीने से लगातार बाढ़ आ रही है आपके देश में? क्यों आ रही है? क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो गया है। बिहार, बिहार तो बेचारा परेशान है क्योंकि बिहार की जो कोसी नदी है उसने तो मिनिमम दस हज़ार से ज़्यादा गाँव में इफेक्ट दिया है। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है हमारी कंट्री, है ना। उड़ीसा में भी बहुत ज़्यादा देखने को मिला है, आपका वेस्ट बंगाल में भी यही प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर क्लाइमेट चेंज भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। Presence of an exotic species, ठीक है, और पॉल्यूशन, कुछ ऐसी स्पीसीज हैं जो बहुत कम रह गई हैं या फिर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। पॉल्यूशन के मामले में तो हम बिल्कुल अवेयर नहीं हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मेरे स्टूडेंट्स जो हैं वो बहुत अच्छी तरह से पॉल्यूशंस के लिए आपने बहुत सारा वर्क भी किया है। कॉलेज के इंस्ट्रक्शन पे आपने काफ़ी सफाइयाँ भी की थी, हमें अभी तक याद है। तो आप तो अवेयर हैं, लेकिन जो फैक्ट्रियाँ चला रहे हैं, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियाँ के जो मालिक हैं वो बिल्कुल भी अवेयर नहीं हैं। अगर ये पॉल्यूशन कंट्रोल नहीं हुआ तो आने वाला समय खतरनाक होगा, ठीक है।